आप सभी इस वक्त बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर एक शानदार स्टॉक के बारे में, जिसमें आपको यहाँ पर एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ भी नजर आएगी। और दोस्तों इस स्टॉक आपके लिए काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से मौका क्रिएट कर रहा है। देखिए यहाँ पर हम बात करें आईआरएफसी के बारे में, दोस्तों इस स्टॉक में जो वैल्यू है वो मैं आपको बताऊंगा और जो कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर ने भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बताए हैं वो भी यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। पॉइंट टू पॉइंट समझना आपको पता चलेगा दोस्तों क्या खासियत है बोलकर इस कंपनी में। यहाँ पर देखिए बहुत से लोग छोटे दाम का शेयर है बोलकर अट्रैक्ट होते हैं और बहुत से लोग यहाँ पर निगलेक्ट भी करते हैं कि इसमें क्या इंप्रूवमेंट होगी, बट आप उसकी क्वालिटी चेक करना ऑटोमेटिकली आपको पता चलेगा कि इसमें आपके लिए क्या यहाँ पर स्ट्रेंथ है, बोले तो अच्छा ही क्या है वो समझ में आ जाती है। वीडियो पसंद आए, मेरे एफर्ट अच्छे लगे तो लाइक सब्सक्राइब प्लीज़ कर लेना। यहाँ पर वीडियो इंपॉर्टेंट इसलिए दोस्तों क्योंकि देखिए इस स्टॉक से जुड़े हुए कमेंट बहुत से आ रहे थे कि सर यहाँ पर आईआरएफसी स्टॉक में फिलहाल एंट्री लेनी चाहिए क्या और ये स्टॉक आगे जाएगा क्या। तो दोस्तों मैं आपको विद लॉजिक के साथ बताऊंगा ये जाएगा कि नहीं जाएगा, और ये भी बताऊंगा कि प्रेशर भी क्या रहेगा इस स्टॉक पर, कहाँ तक इसका रेंज है बोले तो परफॉर्मेंस का, वो भी डिस्कस करेंगे। जैसे यहाँ पर दोस्तों आज की बात करें तो ढाई परसेंट के करीब की इसकी इंप्रूवमेंट देखने को मिलती है और स्टॉक पच्चीस रुपये दस पैसे पर ट्रेड कर रहा है। बहुत दिनों के बाद अच्छा इंप्रूवमेंट हुआ है दोस्तों, क्योंकि देखिए स्टॉक यहाँ पर तेईस चौबीस रुपये के बीच में ही चल रहा था, ज़्यादा इंप्रूवमेंट तो हमें अभी तक देखने को ही नहीं मिल रहा था, बट फिलहाल यहाँ पर इसकी कंडीशन अच्छी है। और यहाँ पर एक अच्छी बात मुझे नजर आती है दोस्तों कि इसमें यहाँ पर देखिए एक करोड़ ग्यारह लाख की क्वांटिटी खरीदी गई है और परसेंटेज कैसा देखिए 56% का। ये सबसे अच्छी बात है। देखिए जो निवेशक को एक्चुअली अंडरस्टैंडिंग है उनको पता होगा कि 50% से ज़्यादा वॉल्यूम होता है तो कंपनी में ये पॉजिटिव मोमेंटम है दोस्तों कि आने वाले समय में या यहाँ पर नेक्स्ट डे में स्टॉक यहाँ पर आपको बढ़िया परफॉर्म करते हुए नजर आएगा। यहाँ पर इसके सिम्टम होते हैं ये। अब यहाँ पर हम बात करें दोस्तों टेक्निकल बेसिस पर भी कैंडलस्टिक को भी जाकर चेक करना आप चाहे तो यहाँ पर आपको नजर आ जाएगा दोस्तों। ये देखिए ये जो बॉक्स है पूरी तरीके से स्टॉक का ये रेंज है दोस्तों। आप यहाँ पर थोड़ा मैं आपको दिखाना चाहूँगा एक्चुअली यहाँ पर आप देखें तो ये देख लीजिए, आपको पता भी चल जाता है। ये देख पूरी तरीके से ये बॉक्स के बाहर निकला ही नहीं है। बॉक्स के बाहर जैसे निकलेगा, जैसे कि आपको बता दो यहाँ पर छब्बीस रुपए के लेवल पर, और ये देखिए ये पहला तो बॉक्स इसने तोड़ दिया आज, उसके बाद में ये छब्बीस रुपये का यहाँ पर ये बॉक्स तोड़ दिया तो दोस्तों डॉट तीस रुपये तक इसकी रेंज है परफॉर्मेंस की, ये बात याद रखना। यहाँ पर दोस्तों हम देख लेते हैं कि मैनेजिंग डायरेक्टर ने यहाँ पर क्या बातें डिस्कस की है और कौन से पॉइंट पर यहाँ पर सबसे ज़्यादा फोकस दिया गया है वो यहाँ पर हम बात करेंगे। सबसे पहले बात है दोस्तों ग्रोथ के बारे में, ग्रोथ स्टोरी है इस कंपनी की भी, और आने वाले समय में देखिए कंपनी अच्छी तरीके से आपको रेलवे सेक्टर में परफॉर्म करते हुए नजर आएगी। सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहूँगा इंडिया में दोस्तों अभी भी जैसे रेलवे सेक्टर है पूरी तरीके से उसमें डेवलपमेंट होनी बाकी है और उसको जितना पैसा ज़रूरी रहेगा दोस्तों वो कहाँ से आएगा तो ये कंपनी प्रोवाइड करेगी। और इस कंपनी का वर्क ही है कि यहाँ पर रेलवे से जुड़े हुए जितने भी काम होते हैं या डेवलपमेंट होते हैं उसमें पैसा लगाना, और ये कंपनी का यहाँ पर जो वर्क है कंपनी प्रॉपर तरीके से करते हुए नजर आ रही है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं आपको यहाँ पर डिटेल बताऊंगा इस कंपनी के जो फाइनेंशियल ईयर है उसके बारे में उन्होंने डिस्कस किया है। कंपनी ने जो यहाँ पर ग्रोथ दिखाई है प्रॉफिट की, वो भी यहाँ पर इन्होंने बताया दोस्तों। कंपनी ने देखिए एक हज़ार पाँच सौ एक करोड़ के करीब का प्रॉफिट कमाया, ये भी सब चीज़ें यहाँ पर हमें नज़र आ रही है। तो ग्रोथ स्ट्रक्चर में उन्होंने डिस्कस किया कि कंपनी के जो रिजल्ट है वो पॉजिटिव मोमेंटम दिखा रहे हैं। उस पर से और भी उन्होंने चीज़ें बताई, growth of Indian railway and can forces as a sustain growth in the revenue and profitability in the coming years, ये भी उन्होंने बताया दोस्तों। और ये कौन बता रहा है पर्सन देखिए यहाँ पर आपको नजर आएगा चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर, छोटे पर्सन नहीं है, यहाँ पर आपको अंदाजा आ जाएगा दोस्तों। अमिताभ बनर्जी उनका नाम है और यहाँ पर वो मैनेजिंग डायरेक्टर है। तो कंपनी में वैल्यू है, उन्होंने सब कुछ बताया। और मेजरली दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर हम समझे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों स्टॉक में आपके लिए बहुत से एडवांटेज है। यहाँ पर आपको नजर आ जाएगा इंटरेस्टिक वैल्यू के बारे में। इंटरेस्टिक वैल्यू दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इंडिया में जितने भी यहाँ पर बड़े निवेशक है या अदर पूरे वर्ल्ड में, सबसे अच्छी बात आप कभी भी उनका पोर्टफोलियो देख लेना और उनका जब स्टॉक सिलेक्शन रहता है किसी भी प्राइस का शेयर हो तब खरीदते दोस्तों जब उसकी इंटरेस्टिक वैल्यू सस्ती हो। देखिए सौ रुपये का शेयर वो अस्सी या सत्तर रुपये में खरीद लेते हैं, खरीदते ही फायदा दोस्तों, क्योंकि हमें पता है वो सौ रुपये की है, बट हम खरीद रहे कितने में, अस्सी में, तो हमें यहाँ पर खरीदते कितना बीस रुपये का फायदा हो रहा है, ये सोच रखकर निवेशक निवेश करते हैं और वो ज़्यादा पैसा कमा पाते हैं। क्योंकि देखिए हम क्या करते हैं, स्टॉक भाग रहा है ना उसके पीछे लग जाओ, यहाँ पर वो परफॉर्म कर रहा है उसके अंदर कोई न्यूज़ आ गई चलो उसके पीछे लग जाओ, बट हम कभी कोई कंपनी को स्टडी नहीं करते हैं, ये बात याद रखना। और यहाँ पर आप देखिए कंपनी आपको एफडी से अच्छा रिटर्न देती है, डिविडेंड का थोड़ा यहाँ पर कम डाटा है, बोले तो यहाँ पर आपको बता दूँ, आपने भी देखा होगा पैसे में दस प-, बीस पैसे, पचास पैसे, सत्तर पैसे ऐसा रिटर्न है डिविडेंड का, इसलिए थोड़ा यहाँ पर इन्होंने डाटा नहीं दिखाया, बट एंट्री पॉइंट अच्छा है, no red flag, S M G S M list में नहीं है कंपनी, तो कंपनी बढ़िया है मुझे लगता है। और यहाँ पर इसका पी रेशियो भी चेक कर सकते हैं, सेक्टर वाइज कंपनी अभी भी अंडर वैल्यूड है और हंड्रेड परसेंट दोस्तों इसमें एनालिसिस की बाइंग की रेटिंग है। क्यों? क्योंकि उन्हें भी पता है। और कंपनी के रिजल्ट तो हमने देखे ही, जैसे मैंने कहा एक हज़ार पाँच सौ एक करोड़ का इन्होंने प्रॉफिट कमाया, फिफ्टी वन परसेंट से ग्रोथ देखने को मिले। तो ऑल अराउंड यहाँ पर IRFC की बात करें तो कंपनी सॉलिड है। जैसे कि मैंने आपको सभी चीज़ें बताई दोस्तों, पूरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक सब्सक्राइब कर लेना।